स्क्रीन पे मैंने जीएसटी अपडेशन ओपन कर लिया है। अब मैं आपको रीड करके बताती हूँ कि इस अपडेशन में क्या है। Implementation of mandatory mentioning of HSN codes in GSTR one. जब आप GSTR one return file करेंगे तो वहाँ पे आपको HSN wise summary mention करना मैंडेटरी कर दिया गया है। एंड ये जो अपडेशन आया था ट्वेंटी सेकेंड अक्टूबर को आया था। As per notification number seventy eight twenty twenty central tax dated 15 October 2020, it is mandatory to the taxpayer to report maximum 4 digit or 6 digit of HSN code in table 12 of GSTR 1 on the basis of their average annual turnover. तो यहाँ पे आपको मैंडेटरी कर दिया गया है four digit and six digit का H S N code provide करना जीएसटीआर के टेबल नंबर ट्वेल्व में। नीचे आप देखेंगे तो यहाँ मेंशन किया गया है the tax payer with up to five crore turnover would be required to report four digit HSN code in GSTR one. तो जिस भी टर्नओवर का, जिस भी बिजनेस का टर्नओवर अप टू फाइव करोड़ है तो वहाँ पहले टू डिजिट का एच एस एन कोड आपको प्रोवाइड करना था एच एस एन समरी के साथ। यहाँ पे अब फोर डिजिट कर दिया गया है। एंड आपके माइंड में क्वेश्चन आ रहा होगा कि आप मोर देन फाइव करोड़ जिसका टर्नओवर है उसके लिए कितने डिजिट का एच एस एन कोड है वो प्रोवाइड करना है। तो अगर आपका बिजनेस का टर्नओवर मोर देन फाइव करोड़ है तो वहाँ पे आपको सिक्स डिजिट का already H S N code mandatory कर दिया गया था। अब ये मैंडेटरी कर दिया गया है, आपको यहाँ पे प्रोवाइड करना है। इस जीएसटी के अपडेशन में हमने ये देखा कि अगर आप जीएसटीआर वन फाइल करेंगे तो वहाँ पे आपको टेबल नंबर ट्वेल्व में H S N wise summary provide करना मैंडेटरी है। अगर आपका बिजनेस का टर्नओवर फाइव करोड़ से नीचे है तो वहाँ पे फोर डिजिट का आपको एच एस एन प्रोवाइड करना है। मोर देन फाइव करोड़ है तो सिक्स डिजिट। जीएसटी में काफ़ी सारे चेंजेस काफ़ी तेज़ी से हो रहे हैं, तो यहाँ पे एक चेंजेस के बारे में मैं आपको बताने वाली हूँ। सबसे पहले आप अपने जीएसटी पोर्टल को लॉगिन कर लीजिए, फाइल रिटर्न का जो पीरियड है वो सेलेक्ट कर लीजिए एंड जीएसटीआर वन पे आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करते ही सबसे नीचे जब आप आएंगे तो यहाँ पे एक ऑप्शन आपको ऐड करके मिल रहा है जहाँ पे कि आप अमेंडमेंट कर सकते हैं। सपोज़ कीजिए आपने प्रीवियस मंथ में कोई मिस्टेक कर दिया, कुछ भी मिस्टेक कर दिया, जीएसटीआर नंबर, अमाउंट, क्वांटिटी, कुछ भी इनवॉइस में मिस्टेक कर दिया है तो उसको आप अमेंड कर सकते हैं। उसके लिए एक ऑप्शन यहाँ पे अमेंड रिकॉर्ड डिटेल्स का शो हो रहा है। डाउन एरो पे जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे एट टेबल ओपन हो जाएंगे। इन सारे एट टेबल का यूज़ करके आप अपने रिटर्न में जो भी मिस्टेक्स आपने की है उसको अमेंड कर सकते हैं। तो सबसे पहला जो टेबल यहाँ पे शो हो रहा है amended B to B invoices. अगर कोई बी टू बी इनवाइसेस है, आपने उसको बी टू सी में रिटर्न फाइल करते समय शो कर दिया है तो आप उसको यहाँ से अमेंड कर सकते हैं। बी टू बी में आपको उसको ऐड करना है एंड बी टू सी से आप जाके वहाँ पे ज़ीरो करके वहाँ से अमेंड कर सकते हैं अपने डेटा को। तो यहाँ पे बी टू बी इनवाइसेस को आप ऐड कर सकते हैं अगर आपने बी टू सी में कर दिया है। एंड यहाँ देखिए सेकेंड टेबल में आपको amended B to C large invoices, कोई ऐसा बी टू सी का इनवाइस है जो आपने बी टू बी में शो कर दिया है तो यहाँ पे बी टू सी में उसको ऐड करके एंड बी टू बी में आप जीरो करके ऐड कर दीजिए तो अमेंड हो जाएगा आपका डाटा।
उसके बाद अमेंडेड एक्सपोर्ट इनवाइसेस, कोई ऐसा एक्सपोर्ट का इनवाइस है जिसमें आपने कोई भी मिस्टेक्स कर दी है उसको आप अमेंड कर सकते हैं। Amended credit debit notes registered, अगर आपने किसी रजिस्टर्ड पार्टी को debit note credit note issue किया है तो उसको भी आप यहाँ पे अमेंड कर सकते हैं। सपोज़ कीजिए जीएसटी जीएसटी नंबर मिस्टेक होगा, क्वांटिटी मिस्टेक हो गई, कुछ भी हो गया, आप यहाँ पे अमेंड कर सकते हैं। उसके बाद amended credit debit notes unregistered party को अगर आपने किया है, कोई मिस्टेक है तो उसको भी आप अमेंड कर सकते हैं। Amended B to B others, यहाँ पे उसको भी आप कर सकते हैं। Amended tax liability advances receive, जो आप एडवांसेस रिसीव करते हैं उसकी टैक्स लाइबिलिटी में अगर वहाँ पे कोई मिस्टेक्स हो गई है तो उसको भी आप अमेंड कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए amendment of adjustment of advances. तो इन एट टेबल्स का यूज़ करके आप एवरी मंथ अपने डेटा को अमेंड कर सकते हैं। सपोज़ कीजिए इस मंथ में कोई मिस्टेक्स आपने की तो नेक्स्ट मंथ जब आप G S T R one की रिटर्न फाइल करेंगे तो इसको ओपन करके अपने डेटा को अमेंड कर सकते हैं। ये आपको यहाँ पे ऑप्शन मिल जाएगा अमेंड रिकॉर्ड डिटेल्स करके। डाउन एरो पे जब आप क्लिक करेंगे तो ये एट बॉक्सेस ओपन हो जाएंगे। इसमें आप B to B, B to C, export के इनवाइसेस है, debit note, credit note, unregistered, registered party से है, एडवांसेस रिसीव आपने की हैं, तो ये सारे अमेंडमेंट आप यहाँ से एवरी मंथ कर सकते हैं। अगर प्रीवियस ईयर भी आपने किया है तो यहाँ पे इस ईयर में कर सकते हैं।
आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं, अगर आप G S T R one return file कर रहे हैं तो वहाँ पे आपको H S N wise summary mention करना मैंडेटरी हो गया है। इसके लिए मैंने ऑलरेडी वीडियो अपलोड किया है, आप उस वीडियो को देख सकते हैं, जिसमें कि एडवाइजरी जारी की गई है, जिसमें आपको G S T R one return में आपको summary wise H S N wise summary जो है मेंशन करना मैंडेटरी हो गया है। अब मैं आपको बताती हूँ कि आपको करना कैसे है। आप अपने जी एस टी पोर्टल को लॉगिन कर लीजिए। फाइल रिटर्न पे क्लिक करके आपको पीरियड सेलेक्ट करना है, किस पीरियड के लिए आप रिटर्न फाइल कर रहे हैं। पीरियड को सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे सर्च पे क्लिक कर दीजिए एंड उसके बाद अब यहाँ से आपको G S T R one पे, जिसमें कि detail of outward supply of goods and services, इस पर आपको क्लिक करना है। एंड इस पर क्लिक करने के बाद आपको नीचे जब स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको टेबल नंबर ट्वेल्व में H S N wise summary of outward supplies ये शो होगा, जिसमें कि आपको H S N wise summary provide करना है अपने आउटवर्ड सप्लाईज की। ये मैंडेटरी कर दिया गया है। तो इसमें देखिए एच एस एन वाइज जो समरी आपको प्रोवाइड करना है, अगर आपके बिजनेस का turnover less than five crore है तो वहाँ पे आपको फोर डिजिट का H S N summary provide करना है। अगर आपके बिजनेस का turnover more than five crore है तो वहाँ पे उसके लिए सिक्स डिजिट का एच एस एन कोड आपको प्रोवाइड करना है। इस पर क्लिक करेंगे जब आप, तो यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको ऐड करते जाना है एच एस एन वाइज। यहाँ पे अगर आप चाहें तो सर्च भी कर सकते हैं, अदरवाइज़ एच एस एन आपको पता है तो एच एस एन डाल के, डिस्क्रिप्शन डाल के, सारी इन्फॉर्मेशन फिल करके यहाँ पे आपको ऐड करते जाना है। तो इस टाइप से H S N wise summary आपको प्रोवाइड करनी है G S T R one return file करते समय। टेबल नंबर ट्वेल्व में H S N wise summary four digit है लेस देन फाइव करोड़ के लिए, सिक्स डिजिट है मोर देन फाइव करोड़ के लिए। तो ये मैंने आपके साथ वीडियो शेयर किया। आई होप ये वीडियो आप सभी लोग के लिए हेल्पफुल रही होगी। अगर हेल्पफुल रही है तो एक छोटा सा काम कर दीजिएगा, चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you and keep watching my videos.